Hello and welcome to CMC Indore. आज हम Economic Survey 2023 के बारे में पूरा डिटेल जानेंगे कि भाई इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या रहे, किन सेक्टर्स के बारे में बात की गई है, ग्रोथ रेट वगैरह क्या बताया गया है, विश्व स्तर पर जो ऑर्गेनाइजेशंस है, जो संगठन है, उन्होंने भारत के बारे में क्या कहा है, तो पूरा डिटेल हम जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो Economic Survey होता क्या है, ये कब से शुरू किया गया, किसके द्वारा तैयार किया जाता है, ये सारी चीजें हम जान लेते हैं, तभी आपको समझ में आएगा कि भाई इसके अंदर के जो डेटा है उनमें क्या लिखा है और किस बारे में बात की जा रही है। तो देखिए, पहला Economic Survey, अगर मैं पहली बार Economic Survey की बात करूं कि कब आया था, तो भाई वो 1950 से 1951 के समय में आया था, यानी 1950 से 51 के बीच पहला Economic Survey पब्लिश किया गया था। 1964 तक इसे केंद्रीय बजट, जो बजट पेश किया जाता है, देखो Economic Survey के दूसरे दिन बजट को पेश किया जाता है, यानी कि बजट जो है वो आज रिलीज हुआ है लेकिन Economic Survey को कल रिलीज कर दिया गया है। 1964 तक, 1964 तक बजट और Economic Survey दोनों को एक साथ पेश किया जाता था, लेकिन 1964 के बाद इसको बजट से अलग कर दिया गया है। अभी Economic Survey पहले पेश किया जाता है और बजट उसके बाद पेश किया जाता है। अब आर्थिक सर्वेक्षण यानी Economic Survey होता क्या है, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। देखिए, ये एक फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट होता है जिसमें पिछले एक वित्त वर्ष के दौरान भारत के आर्थिक विकास की समीक्षा की जाती है, यानी कि भारत में कितना आर्थिक विकास हुआ है ना, ये सारी चीजें इस Economic Survey में बताई जाती है। पिछले वर्ष के बारे में इसमें बात की जाती है। देखो, इसमें एक डिफरेंस है बजट में और Economic Survey में। डिफरेंस ये है कि भाई बजट में जो पैसा दिया जाता है वो ये कह के दिया जाता है कि आगे के आने वाले साल में हम इतना खर्चा करेंगे, इस इस सेक्टर में इतना एक्सपेंडिचर होगा, उसको ध्यान में रखते हुए बजट पेश किया जाता है। लेकिन Economic Survey में जो डेटा आता है वो पिछले समय का डेटा दिया जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेक्टर्स, किन किन सेक्टर्स के बारे में Economic Survey में बात की जाती है, तो देखो इंडस्ट्री के बारे में, एग्रीकल्चर के बारे में, यानी कृषि के क्षेत्र में किस तरह के बदलाव हुए उस बारे में बात की जाती है। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन यानी कितना प्रोडक्शन हुआ, उत्पादन कितना हुआ, उस बारे में बात की जाती है। रोजगार यानी कि इंप्लॉयमेंट कितना हुआ उस बारे में यहाँ बात की जाती है। महंगाई कितना रहा या कितना रह सकता है, यह भी अनुमान इसमें लगाया जाता है। एक्सपोर्ट डेटा क्या रहा ये भी इसमें बताया जाता है। मतलब काफी सारी चीजों को एक जगह में आपको दिखाया जाता है, सारा डेटा जो है वो एक जगह में आपके सामने पेश किया जाता है। अब यहाँ पर मनी सप्लाई और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जैसे दूसरे पहलुओं के बारे में भी बात की जाती है कि भाई महंगाई दर जो है वो पिछले सालों में कितना रहा है। ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ पिछले एक साल की ही बात की जाए, पिछले कई सालों के साथ में कंपैरिजन किया जाता है महंगाई दर के बारे में, और फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व किस देश का कितना है, भारत के पास कितना है, इस बारे में भी यहाँ पर बात की जाती है।
वित्त मंत्रालय के तहत काम करने वाले डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के इकोनॉमिक्स डिवीजन द्वारा तैयार किया जाता है। ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है कि भाई तैयार किसके द्वारा किया जाता है। तो देखिए वित्त मंत्रालय जो है, हमारी जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर कौन है भाई? निर्मला सीतारमन जी है। तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उस मिनिस्ट्री के तहत एक डिपार्टमेंट है जिसका नाम है डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स। उस डिपार्टमेंट के इकोनॉमिक्स डिवीजन द्वारा ये सर्वे तैयार किया जाता है। और किनकी देखरेख में तैयार किया जाता है? तो भाई चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर की देखरेख में ये तैयार किया जाता है। इस चीज को आप लोग ध्यान में रखेंगे। एक और पॉइंट यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई Economic Survey जो रिलीज किया जाता है इसमें जो भी डेटा दिया जाता है, जो भी अनुमान लगाया जाता है या जो भी सिफारिशें या रिकमेंडेशन दी जाती है इसमें, वो सरकार पर बाध्य नहीं है। यानी कि सरकार चाहे तो उसको इंप्लीमेंट करे, चाहे तो ना करे, ये सरकार के ऊपर है, बिल्कुल भी बाइंडिंग नहीं रहती है इसकी सिफारिशें। अब Economic Survey के बारे में मैंने आपको बता दिया कि इस बारे में बात होती है, इसमें कौन बनाता है, ये सारी चीजें हो गई। अब मुख्य पॉइंट देखते हैं कि भाई इस साल का जो Economic Survey रिलीज किया गया इसमें क्या-क्या पॉइंट्स बताए गए हैं जो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एमसीक्यू वाले जो क्वेश्चन बनते हैं वो डायरेक्टली डेटा यहां से उठा के उसमें डाला जाता है। देखो 2023-24 की बात यहां पर करी जा रही है, ध्यान में रखना कौन से साल की बात करी जा रही है। 2023-24 के दौरान भारत की जीडीपी, जीडीपी पता है ना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है यानी विकास दर है, उसका जो परसेंटेज है वो दिया गया 6.0 से 6.8% रहेगा। याद रखना जीडीपी रेट जो है, जीडीपी दर जो है वो 6.0 से 6.8% रहने का अनुमान है। यहां पर जीडीपी विकास दर वित्त वर्ष चौबीस, 2024 के लिए वास्तविक आधार पर अगर बात करें तो 6.5% रहेगी, ये यहां पर बताया गया है। नेक्स्ट है अर्थव्यवस्था की विकास दर, यानी कि हमारी जो इकोनॉमी है, हमारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, उसका जो विकास दर है वो 2023 को समाप्त होने वाले वर्ष के लिए, ठीक है, 2023 को जो समाप्त होगा जो वर्ष, उसके लिए 7% होगा, है ना, 7% होगा। लेकिन पिछले वर्ष की अगर हम बात करें तो पिछले वित्त वर्ष में विकास दर जो है, इकोनॉमी अर्थव्यवस्था की विकास दर की बात कर रही हूं मैं, तो ये पिछले वर्ष की अगर बात करें तो 8.7% था, वो इस साल का बोला जा रहा है 7% रहेगा। यानी मैंने बताया था आपको पिछले सालों के साथ कंपैरिजन भी किया जाता है, उसका भी डेटा यहाँ पे दिया गया है। अब आरबीआई यानी हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कुछ बातें बताई गई है, उनमें से एक है वित्त वर्ष 2023 के लिए महंगाई दर। यहां पर महंगाई की बात करी गई है कि भाई महंगाई दर वित्त वर्ष 2023 के लिए 6.8% रहेगी। ये पॉइंट आप लोगों को नोट करना है, 6.8% महंगाई दर रहेगी। अब एमएसएमई क्षेत्र के लिए ऋण में तेज वृद्धि हुई है, ये बात भी यहां पर कही गई है, है ना। एमएसएमई क्षेत्र जो होता है, जो छोटे उद्योग होते हैं, लघु उद्योग जो होते हैं, उस क्षेत्र में ऋण में यानी लोन में वृद्धि देखी गई है। जनवरी से नवंबर 2022 तक का यहां पर बताया जा रहा है कि उस दौरान एवरेज आधार पर अगर देखा जाए तो 30.5% यहां पर वृद्धि देखी गई है।
अब नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको एक ग्राफ दिख रहा होगा जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में दर्शा रहा है। इसमें यह बताया जा रहा है कि भाई फाइनेंशियल ईयर 2020 से लेकर फाइनेंशियल ईयर 2023 तक इकोनॉमिक ग्रोथ का उतार चढ़ाव जो है वो किस तरह से रहा है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि फाइनेंशियल ईयर 20 जब चल रहा था तो उस समय पे जो ग्रोथ रेट हमारा था वो बहुत ज्यादा था, उसके बाद धीरे धीरे उतरा, फिर चढ़ा, फिर अभी बताया जा रहा है कि ये नॉर्मल पहुंच गया है, मतलब काफी ऊपर। देखो 2020 के टाइम पे जो ग्रोथ रेट है वहां से इतना नीचे इसलिए उतर गया क्योंकि कोविड पैंडेमिक आ गया था, ठीक है, कोरोना वायरस जो है वो पूरी दुनिया में फैल गया था। उस समय पे विकास दर हर एक देश का बहुत कम हो गया था और भारत का भी हो गया था। तो ये फाइनेंशियल ईयर 2020 में इसीलिए ये कम होता गया। 21 में भी रिकवरी धीरे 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 होने लगी, उसके बाद 22 में जो है रिकवरी थोड़ी और ज्यादा हुई और अब 23 की अगर बात करेंगे तो अच्छी खासी रिकवरी यहाँ पर, यानी कि कोरोना वायरस के टाइम पे जो स्थिति थी उससे अब हम उबर चुके हैं, ऐसी यहाँ पर बात करी गई है। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि भाई विकास का अनुमान जो लगाया गया है वो कई तथ्यों पर आधारित है, यानी कुछ फैक्ट्स देखे गए हैं जिन फैक्ट्स के हिसाब से जो आपको मैंने परसेंटेज बताए हैं कि महंगाई दर कितना रहेगा, इकोनॉमिक ग्रोथ कितना रहेगा, ये सारी चीजें इन तथ्यों के आधार पर ही देखी गई है। तो देखिए पूंजीगत व्यय की उच्च दर, यानी जो पूंजी पूंजीगत व्यय सरकार के द्वारा किया गया है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। देखो कभी भी जब पूंजीगत व्यय किया जाता है इसका मतलब यह है कि भाई एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट यानी कि रोजगार जनरेट होगा, रोजगार बहुत ज्यादा होगा। तो पूंजीगत व्यय की जो उच्च दर है वो यहां पर देखी गई है। उत्पादन गतिविधियों को यहां पर बढ़ावा दिया गया, प्रोडक्शन को बहुत ज्यादा यहां पर बढ़ावा दिया गया है। सार्वभौमिक टीकाकरण कवरेज, देखो पूरे भारत में किस तरह से कोरोना वायरस के खिलाफ हमने लड़ाई लड़ी वो सभी को पता है। टीकाकरण किस लेवल पर हुआ ये भी पता है। वैक्सीन सभी ने लगवा लिया है लगभग पूरे भारत में। और वैक्सीन लगवाने से यहाँ पर क्या इससे रिलेशन है, वो रिलेशन ये है बेटा, इकोनॉमिक ग्रोथ से रिलेशन ये है वैक्सीन का कि भाई जैसे ही हमने वैक्सीन लगवाया, आपने ध्यान दिया होगा कि जब दोनों डोजेज लोगों को लग गए तो उसके बाद हम थोड़े से निश्चिंत हो गए, सरकार भी निश्चिंत हो गई और सरकार ने जो है धीरे धीरे रेस्टोरेंट वगैरह खोलना शुरू कर दिया, पब्लिक प्लेसेस को ओपन करना शुरू कर दिया, जिससे फिर से धीरे धीरे जो है विकास हमारा पटरी पर आने लगा। तो यहाँ वैक्सीनेशन से यही रिलेशन है। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम क्षेत्र के लिए ऋण में बढ़ोतरी, जो मैंने अभी आपको बताया था, एमएसएमई क्षेत्र में जो है लोन में बढ़ोतरी देखी गई है, ये भी एक तरह का विकास दर में कंट्रीब्यूशन करता है। कॉर्पोरेट और बैंकिंग क्षेत्र के लेखा विवरण पत्रों में यहाँ पर मजबूती देखी गई है। चाहे आप बैंकों की बात करो, चाहे आप कॉर्पोरेट सेक्टर की बात करो, दोनों के ही लेखा विवरण पत्रों में बहुत ज्यादा मजबूती यहाँ पर देखने को मिली है, जिस वजह से हमारा जो विकास दर है वो काफी अच्छा रहा है। शहरी बेरोजगारी यहाँ पर कम हुई है। तुम ध्यान देना कि भाई जब हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा था 2020-21, इक्कीस वाला, उस समय पे शहरी बेरोजगारी जो है वो बढ़ गई थी। क्यों बढ़ गई थी? क्योंकि लोग घरों में बैठे थे, कोरोना वायरस पूरा फैल चुका था, अच्छी तरीके से वो लोग काम नहीं कर पा रहे थे, ज्यादातर वर्क फ्रॉम होम चल रहा था, लोग ऑफिस नहीं जा पा रहे थे। कई जगह ऐसी स्थिति थी कि सिर्फ पचास परसेंट लोग ही काम कर सकते हैं ऑफिस जाकर, ठीक है। तो उस वजह से शहरी बेरोजगारी दर जो है वो बहुत ज्यादा वहां पर खराब देखने को मिली थी। लेकिन अब यहाँ पर बेरोजगारी दर जो है वो कम हो गई है, उस टाइम, उस टाइम पे बहुत ज्यादा हो गई थी, ठीक है। ये एक बहुत अच्छी बात है कि भाई एम्प्लॉयमेंट जो है वो काफी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल रहा है। कर्मचारी भविष्य निधि के कुल पंजीकरण में तेजी आई है। देखो, कर्मचारी भविष्य निधि में जो रजिस्ट्रेशन हुए हैं, जो रजिस्ट्रेशन हुए हैं उसमें काफी ज्यादा तेजी देखने को मिली है। इसमें भी ये समझ में आता है कि लोगों का जो भरोसा है सरकार की तरफ वो थोड़ा सा बढ़ता हुआ दिख रहा है। अब हम योजनाओं की भूमिका के बारे में देखेंगे कि भाई कौन से योजना की क्या भूमिका रही है हमारे भारत के विकास में। तो देखो, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण योजना गारंटी एक्ट, ठीक है, इसका मतलब है मनरेगा। मनरेगा योजना आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, जो काफी सालों पुरानी योजना है और आज भी ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत अच्छे से काम कर रही है। इसके बारे में यह बताया गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्यक्ष तौर पर रोजगार प्रदान किया जा रहा है। आज भी बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया कि ये काम कर रही है, ग्रामीण क्षेत्रों में आज भी रोजगार बहुत अच्छे से दिया जा रहा है। पीएम किसान और पीएम गरीब कल्याण योजना, ये दोनों ही जो योजनाएं हैं ये भारत में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित कर रही है। यानी कि आपको पता होगा कई लोगों को, कई करोड़ों लोगों को यहाँ पर फ्री में राशन दिया जा रहा है, ठीक है। पीएम किसान और पीएम गरीब कल्याण योजना जो है भारत की विकास में काफी ज्यादा अच्छी भूमिका है, लोगों की काफी ज्यादा हेल्प हुई है इससे। फूड सिक्योरिटी यहाँ पर सुनिश्चित की गई है, मतलब कोई भी भूखा नहीं रहेगा, इस चीज को यहाँ पर सुनिश्चित किया गया। किसी भी देश के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना, ये भी एक तरह की योजना है, ठीक है। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों को वित्तीय संकट से बचाने के लिए और कोविड झटके का सामना करने में यहां से मदद मिली है। ये जो योजना है क्रेडिट लाइन गारंटी योजना, इसमें एमएसएमई जो है, जो लघु उद्योग है, सूक्ष्म उद्योग है, उनको जो है काफी मदद मिली है इस योजना के तहत। और कोविड के टाइम पे जो उनकी स्थिति हो गई थी, कई सारे उद्योगों को बंद करना पड़ गया था, ठीक है, लेकिन इस योजना की वजह से उनको भी कोविड झटके का सामना करने में बहुत हेल्प मिली है। और भी जो योजनाएं हैं उनका भी यहाँ पर बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन देखने को मिला। उनमें से एक है आकांक्षी जिला कार्यक्रम, यानी कि एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, जिसमें कई सारे भारत के कई सारे जिलों को चुना गया और उनका विकास करने की बात कही गई और उनका विकास हुआ भी है। ई श्रम पोर्टल, ये एक पोर्टल है जिसके बारे में यहाँ कहा गया है कि 28 करोड़ यानी साढ़े अट्ठाईस करोड़ तक असंगठित श्रमिकों को पंजीकृत इसमें किया गया है। ये पोर्टल है जिसमें रजिस्ट्रेशन हुआ है कितने लोगों का, करीब साढ़े अट्ठाईस करोड़ लोगों का। और वो कौन से लोग हैं? जो असंगठित क्षेत्र में श्रमिक हैं, ठीक है। उसके बाद कोविन प्लेटफॉर्म, ये तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, वैक्सीन से रिलेटेड एक प्लेटफॉर्म था, ये कोरोना वायरस से रिलेटेड एक प्लेटफॉर्म था जो जिसने बहुत अच्छा काम किया, ठीक है।
आयुष्मान भारत योजना, ये जो योजना है ये हेल्थ सेक्टर की एक योजना है, बहुत बेहतरीन योजना है जो हमारी सरकार के द्वारा शुरू की गई, जिसका काफी लोगों को लाभ भी मिला। इसके बारे में ये बताया गया है कि 22 करोड़ लाभार्थियों का सत्यापन यहां पर किया जा चुका है, यानी कि 22 करोड़ लाभार्थी जो है वो यहां पर वेरीफाई किए जा चुके हैं। ये कम संख्या नहीं होती है, ठीक है। परंपरागत कृषि विकास योजना, ये भी एक योजना है, इसमें जैविक खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है, यानी ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है आपको बहुत अच्छे से पता होगा, भारत में आ, सिक्किम जो है वो पहला राज्य बन गया था जहां पर 100% ऑर्गेनिक फार्मिंग हो रही थी और अभी भी हो रही है। और लक्षद्वीप ऐसा पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया था जहां पर 100% ऑर्गेनिक फार्मिंग हो रही है, ठीक है। तो जैविक खेती को बढ़ावा किस योजना के तहत दिया जा रहा है, तो आप बता सकते हो परंपरा परंपरागत कृषि विकास योजना के तहत दिया जा रहा है। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन, ठीक है, ये भी एक तरह की योजना है, इससे भी भारत को काफी लाभ मिलने वाला है। राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन, इससे भी काफी लाभ मिलने वाला है। और पीएम गति शक्ति, भाई कनेक्टिविटी को बहुत बढ़ावा मिलेगा। पीएम गति शक्ति के तहत करोड़ों रुपए जो है वो सरकार खर्च कर रही है ताकि पूरे भारत में जो है कनेक्टिविटी को बढ़ावा मिल सके। तो इससे जो है हमारे पूरे भारत की इन योजनाओं को बहुत ज्यादा जरूरत थी और इन योजनाओं की भूमिका की वजह से ही आज भारत जो है वो वैश्विक स्तर पर बहुत अच्छा काम कर रहा है। अब नेक्स्ट देखते हैं भाई, और भी कुछ मुख्य पॉइंट्स जो है वो इस Economic Survey की बुकलेट में जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि कुल स्वास्थ्य व्यय के प्रतिशत के रूप में, ठीक है, आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर जो होता है, यानी कि जब कोई बीमार पड़ता है तो उसके पॉकेट से जो खर्चा होता है, जेब से जो खर्चा होता है उस बीमारी में जो लगता है, वो फाइनेंशियल ईयर 2014 में 64.2% था, लेकिन तब से अब घट गया है और अब घटकर फाइनेंशियल ईयर 19 की बात यहां पर हो रही है, 19 में 48.2% हो गया है। मैंने आपको बताया था कि पिछले कई वर्षों की तुलना यहां पर की जाती है, तो यहां पर आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर में भी कमी आई है, जो एक बहुत अच्छी चीज है। इससे क्या पता चल रहा है कि भाई सरकार जो है जिस तरह की योजनाएं लागू कर रही है उससे भारत में लोगों को जो है हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स में भी मदद मिल रही है, उनके जेब से जो पैसा लग रहा है उसमें भी कमी आई है। कई योजनाएं सरकार ने लागू कर रखी है। 2020 और 21 में कृषि में निजी निवेश निवेश बढ़ा, ये पॉइंट आप लोग नोट करेंगे। देखिए कृषि के क्षेत्र में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में सरकार तो काम कर ही रही है, लेकिन सरकार अब हर क्षेत्र में चाह रही है, चाहे वो स्पेस का क्षेत्र हो, ठीक है, स्पेस का क्षेत्र हो, कृषि का क्षेत्र हो, इंडस्ट्रीज का क्षेत्र हो, हर क्षेत्र में सरकार चाह रही है कि भाई प्राइवेट सेक्टर का थोड़ा सा योगदान यहाँ पर बढ़े। तो यहाँ कृषि के क्षेत्र में बोला जा रहा है, 2020-21 की बात करूंगी मैं, ये निजी निवेश प्राइवेट सेक्टर का जो इन्वेस्टमेंट है वो बढ़कर 9.3% यहाँ पर हो गया है। वित्त वर्ष 2019 में 4.4 बिलियन अमेरिकी डॉलर से वित्त वर्ष 2022 में 11 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात लगभग तीन गुना यहां पर बढ़ गया। आप यहां पर ध्यान देना कि भाई 4.4 बिलियन डॉलर का वित्त वर्ष 2022 में जो 2019 में जो है यहां पर निर्यात देखने को मिला था इलेक्ट्रॉनिक सामानों का। लेकिन अगर 19 से हम 22 का कंपैरिजन करें तो वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है, चार से बढ़कर 11.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर का हमने निर्यात कर दिया है इलेक्ट्रॉनिक सामानों का। ठीक है, फाइनेंशियल ईयर 2023 में सेवा के क्षेत्र की अगर बात किया जाए, यानी सर्विस सेक्टर की, जिसमें होटल, रेस्टोरेंट्स ये सारी चीजें आती है, तो यहां पर 9.1 परसेंट की दर से वृद्धि देखी जाएगी, जो कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में 8.4 परसेंट था, यानी कम था, अब ज्यादा देखी जाएगी। भारत 2022 में यूएस डॉलर 100 बिलियन प्राप्त करने वाले दुनिया में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता, ये पॉइंट आप लोग नोट करेंगे। इसका मतलब ये है कि जो भारतीय बाहर जाकर दूसरे देश में जाकर काम करते हैं और वहां से पैसे भारत में वो भेजते हैं, उसको रेमिटेंस कहा जाता है, उसको प्रेषण कहा जाता है। और उन भारतीय लोगों ने भारत में 100 बिलियन डॉलर अभी तक भेजा है, इस बारे में डेटा आया हुआ है और ये पूरी दुनिया में टॉप पर है, यानी भारत अब रेमिटेंस के मामले में टॉप पर आ गया, फर्स्ट नंबर पर आ गया पूरी दुनिया में। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। 2022 भारत दुनिया में छठा सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार धारक बन गया है। पूरी दुनिया के अगर कंट्रीज की अर्थव्यवस्थाओं के हम कंपैरिजन करें तो यहाँ पर भारत छठवें नंबर पर है। किस मामले में? तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व यानी कि विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में भारत छठवें नंबर पर आ गया। ये भी पॉइंट आप लोगों को नोट करना है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के मामले में भारत की क्या रैंकिंग देखने को मिली है। अब दिसंबर 2022 तक की अगर हम बात करें तो विदेशी मुद्रा भंडार 9.3 महीने के आयात को कवर करते हुए 563 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। ये डेटा जो है दिसंबर 2022 तक का है, जिसमें हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो काफी अच्छा बताया जा रहा है। 563 बिलियन अमेरिकी डॉलर हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 2022 के दिसंबर महीने तक था। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, ठीक है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो 2013 में लागू किया गया था, उसके बारे में यहां पर बात करी गई है कि उसके तहत लगभग 81.4 करोड़ लाभार्थियों को एक वर्ष के लिए मुफ्त खाद्यान्न दिया जा रहा है। आपको अच्छे से पता होगा कि कोविड के टाइम पे जो हमने शुरू किया था, भारत की सरकार ने जो मुफ्त में अनाज देना शुरू किया था, उस चीज को अभी भी कंटिन्यू किया जा रहा है ताकि गरीबों को खाने को लेकर कोई दिक्कत ना आए, फूड सिक्योरिटी बनी रहे। तो यहां पर 81.4 करोड़ लाभार्थियों को एक वर्ष के लिए मुफ्त खाद्यान्न प्रोवाइड किया जा रहा है। अब यहां पर जो है हम पूरे Economic Survey का, पूरी बुकलेट का एक छोटा सा डेटा देख लेते हैं, जो कि आपको पूरे बुकलेट का एक डेटा यहां पर दिखा देगा। देखो यहां पर फिस्कल डेफिसिट की बात करी गई है। फिस्कल डेफिसिट मतलब क्या होता है कि भाई भारत की सरकार ने जितना खर्च किया, जितना एक्सपेंडिचर किया, उससे ज्यादा उनकी कमाई हुई है या उससे कम उनकी कमाई हुई है। अगर उससे कम कमाई हुई है, मतलब आय से ज्यादा अगर व्यय हुआ है, उस बीच का जो अंतर है उसको फिस्कल डेफिसिट बोला जाता है। तो 2019-20 का यहाँ पर डेटा दिया गया है, 4.7% था, है ना, जीडीपी के दर से इसको देखा जाता है। लेकिन 2022-23 के बारे में बोला गया कि फिस्कल डेफिसिट जो है वो 6.4 रहेगा। ठीक है, यहाँ पर इन्फ्लेशन के बारे में बात करी गई है, यानी कि महंगाई, मुद्रा स्फीति के बारे में भी बात करी गई है, जिसमें होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में बात करी गई है। इसमें मेन होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, जो हम लोगों के लिए ज्यादा जरूरी है, आम जनता के लिए ज्यादा जरूरी है। उसमें ये 2022-23 के बारे में बोला गया कि 6.8% एवरेज रहेगा यहां पर इन्फ्लेशन। ठीक है, 6.8%। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था, लेकिन अगर पिछले कुछ सालों का कंपैरिजन हम यहां पर करें तो यहां आप देख सकते हैं 2019-20 में जो है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो है हमारे पास 478 बिलियन डॉलर था, लेकिन वो बीच में बढ़ भी गया था। 2021-22 में जो है हमारे पास 607 बिलियन डॉलर था, लेकिन अभी थोड़ा सा कम देखने को मिला है, बट दूसरी अर्थव्यवस्थाओं से अगर हम कंपैरिजन करें तो काफी अच्छे लेवल पर हम हैं। तो 22-23 में जो है 563 बिलियन डॉलर दिसंबर 2022 तक का हमने डेटा अभी देख लिया फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व का। यहाँ पर सर्विस सेक्टर की बात करी गई है कि भाई सर्विस सेक्टर के बारे में मैंने आपको बताया 2019-20 में 6.3% ग्रोथ था सर्विस सेक्टर सेवा क्षेत्र का, लेकिन अभी 9.1% ग्रोथ यहां पर बताई गई है, जो काफी अच्छा है। ठीक है, उसी तरह से इंडस्ट्रियल ग्रोथ के बारे में बताया गया कि भाई 4.1% यहां पर रहने का अनुमान है। तो चलिए इसके साथ आगे की बात करते हैं तो भाई भारतीय अर्थव्यवस्था महामारी के प्रभावों से मुक्त हो चुकी है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई कोरोना वायरस जब चल रहा था उस टाइम पे बहुत स्थिति खराब हो चुकी थी अर्थव्यवस्था की, लेकिन अब उससे हम उबर चुके हैं, इसके बारे में हमने डिस्कस भी किया है। वित्त वर्ष 16 से वित्त वर्ष 23 तक, यानी सात वर्षों की बात यहाँ पर हो रही है, उसमें बजटीय पूंजीगत व्यय यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर में 2.7 गुना वृद्धि हुई है। कैपिटल एक्सपेंडिचर में जब वृद्धि होती है, है ना, उससे क्या पता चलता है कि भाई अब रोजगार सृजन होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा। ठीक है, यहां पर आईएमएफ और वर्ल्ड आईएमएफ के वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट के बारे में बताया गया। भाई अभी अभी आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड, जिसको अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष कहते हैं, ये एक संगठन है जिसके द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक नाम का रिपोर्ट जारी किया, जो हर साल जारी किया जाता है। 2022 का भी जारी हुआ। इसके अनुसार वैश्विक विकास का वर्ष 2022 में 3.2% से धीमा होकर वर्ष 2023 में 2.7% होने का अनुमान है। वैश्विक विकास के बारे में यहां पर बात करी गई है, 2.7 होने का यहां पर अनुमान किया गया है, परसेंटेज पर मैं बात कर रही हूं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन के बारे में यहां पर बताया गया कि भाई इन्होंने भी कुछ बातें कही है।
विश्व वैश्विक व्यापार में वृद्धि के संबंध में बात कही गई है कि विश्व का जो व्यापार हो रहा है उस बारे में किस तरह से यहाँ पर चर्चा करी गई है। देखो वर्ष 2022 में 3.5% से 2023 में 1% गिरावट का यहाँ पर पूर्वानुमान अभी से कर दिया गया है। देखो ये जो होते हैं ना, ये अनुमान होते हैं, जरूरी नहीं है कि यही परसेंटेज हो, ये एक तरह का अनुमान लगाया जाता है अलग अलग संगठनों के द्वारा। जैसे आईएमएफ ने अपने रिपोर्ट में अनुमान लगाया है, उसी तरह से डब्ल्यूटीओ ने भी अपने रिपोर्ट में अनुमान लगाया है और बोला है इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। 3.5% 2022 में था, अब 1% जो है यहां पर देखने को मिल सकता है। वैश्विक व्यापार में वृद्धि के संबंध में यह परसेंटेज बताया गया है। अब वस्तुओं की उच्च कीमतों के बीच मजबूत घरेलू मांग से भारत के कुल आयात बिल में वृद्धि होगी। आयात यानी कि इंपोर्ट, जो भारत बाहर से दूसरे देशों से सामान मंगवाता है, जो इंपोर्ट करता है, उसमें बोला जा रहा है कि भारत का जो बिल है वो बढ़ेगा, यानी पैसा जो है भारत को ज्यादा देना पड़ेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि कीमतें बहुत ज्यादा बढ़ गई। आपको बहुत अच्छे से पता है कि कई सारे ऐसे रीजंस है इंटरनेशनल लेवल पर, कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स चल रही है। एक तो रशिया यूक्रेन का वॉर, ठीक है, वो खत्म अभी तक नहीं हुआ है। इस तरह की कई सारी चीजें इंटरनेशनल लेवल पर चल रही है, जिस वजह से सामानों का जो कीमत है वो बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया। चीजों की कीमत, खाने पीने की चीजों की कीमत, तेल की कीमत, आटे की कीमत है ना, बहुत ज्यादा यहाँ पर बढ़-, बढ़ती हुई दिख रही है। इसके कई सारे कारण है, सिर्फ एक कारण नहीं है। और इस बीच क्या होगा कि अगर व-, वस्तुओं की कीमत बढ़ी है तो मांग भी बहुत ज्यादा बढ़ी है, क्योंकि सामान कम है, ठीक है, और कीमत बढ़ गई है तो लोगों में जो है मांग ज्यादा देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर भारत का जो कुल आयात है उसका जो बिल है वो ज्यादा लगेगा, इंपोर्ट बिल ज्यादा बैठेगा। चालू वित्त वर्ष में रोजगार के स्तर में वृद्धि हुई है। अभी जो फाइनेंशियल ईयर हमारा चल रहा है या अभी जो चल रहा है उसके बारे में बोल रही हूं मैं, इसमें ये बहुत अच्छी बात कही गई कि भाई रोजगार के स्तर में वृद्धि देखने को मिली है, यानी इंप्लॉयमेंट जनरेट हुआ है हर क्षेत्र में। अब नेक्स्ट हम देखते हैं भाई वैश्विक अर्थव्यवस्था कई चुनौतियों का सामना कर रही है। देखो विश्व लेवल की जो अर्थव्यवस्था है, सिर्फ भारत की बात नहीं करूंगी, पूरे वर्ल्ड की जो इकोनॉमी है वो कई चीजों का सामना करते हुए धीरे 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 आगे बढ़ रही है। लेकिन इस बारे में कई संगठनों ने यह बताया है कि भाई भारत की जो अर्थव्यवस्था है ना वो इतनी चुनौतियों का सामना करने के बाद भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है दूसरे देशों के मुकाबले। आप श्रीलंका, पाकिस्तान, इनके बारे में देख लो, इनके बारे में पढ़ लो, इनकी स्थिति पूरी तरह से खराब हो चुकी है। उसी बीच अगर तुम भारत की स्थिति देखोगे तो भारत ने भी कई चुनौतियों का सामना किया, लेकिन अच्छे तरीके से बाहर उभर कर आ रही है, ऐसा अब कई संगठनों के द्वारा बोला गया है। तो उन चुनौतियों के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे कि भारत किन चुनौतियों का सामना अभी कर रही है। कोविड नाइनटीन से संबंधित चुनौतियां, देखो अभी तक कहीं ना कहीं कोविड नाइनटीन का थोड़ा बहुत असर तो है, ठीक है, तो इसकी चुनौतियों का सा, सामना जो है भारत अभी तक थोड़ा बहुत कर रही है। रशिया यूक्रेन संघर्ष, देखो रशिया और यूक्रेन के बीच में जो संघर्ष अभी तक चला आ रहा है, काफी महीने बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक जो संघर्ष चल रहा है इस वजह से एक्सपोर्ट में बाधा आई है। वहां से जो सामानों का आयात होता था, निर्यात होता था, मेनली जो एक्सपोर्ट होता था, निर्यात होता था, उसमें बाधा आने की वजह से वर्ल्ड लेवल पर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिली है, सामान की कीमतें बढ़ गई है, ठीक है। और भारत में भी सामान की कीमतें, उन सामानों की कीमतें बढ़ी है जो वहां से मंगवाई जाती थी। तो इस संघर्ष की वजह से भी भारत की अर्थव्यवस्था में चुनौतियां देखने को मिली है। इसके प्रतिकूल प्रभाव के कारण आपूर्ति में बाधा उत्पन्न हुई। मतलब क्या है भाई, चीजें जब आ नहीं पाई रशिया यूक्रेन वाले क्षेत्र से, उनके संघर्ष की वजह से जब भारत में चीजें नहीं आ पाई तो भाई भारत में प्रॉब्लम यहां पर देखने को मिली है, चीजों की कीमतें बढ़ गई, जो मैंने अभी आपको बताया। महंगाई को रोकने के लिए फेडरल रिजर्व की दरों में वृद्धि करी गई, ठीक है। महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। महंगाई कब बढ़ती है? जब लोगों के पास मार्केट में पैसा बहुत ज्यादा होता है तब महंगाई बढ़ जाती है, क्योंकि लोगों के पास अंधाधुंध पैसा है तो वो किसी भी चीज की मुंह मांगी कीमत देने को तैयार रहते, तो इन्फ्लेशन इससे बढ़ जाता है। तो इसको रोकने के लिए जो विश्व स्तर का बैंक है फेडरल रिजर्व, उसने क्या करा कि दरों में वृद्धि कर दी, ठीक है, दरों में जो है वृद्धि कर दी, और उस कारण जो अलग-अलग देश है उनके केंद्रीय बैंकों के सामने समस्याएं खड़ी हो गई। देखो जैसे हमारा केंद्रीय बैंक कौन सा है, पूरे भारत का जो केंद्रीय बैंक है वो रिजर्व बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसी तरह से अलग-अलग देशों के जो केंद्रीय बैंक है उनके सामने यहाँ पर समस्या खड़ी होती दिखी है। अब चीजों के जो दाम बढ़े हैं उसके बारे में देख लेते हैं। कच्चे तेल के दाम बढ़े, प्राकृतिक गैस यानी नेचुरल गैस के बारे में यहाँ बात करी गई है, उर्वरक यानी फर्टिलाइजर, गेहूं जैसी महत्वपूर्ण वस्तुओं की कीमत में वृद्धि चुनौतियों की एक बहुत बड़ा चुनौतियों का कारण यहाँ पर दिख रहा है। मतलब ये जो चीजें हैं, देखो ये डेली की चीजें, डेली यूज वाली चीजें हैं, ठीक है। उर्वरक जो है, फर्टिलाइजर जो है वो किसान डेली बेसिस पे कई बार यूज करते हैं, उनके पास भंडार रखा ही रहता है उर्वरकों का, तो ये बहुत एक बेसिक चीज है, बेसिक नीड है किसानों के लिए। प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस का उपयोग हर जगह हो रहा है। कच्चे तेल का उपयोग बहुत ज़्यादा जरूरी है, इसमें थोड़ी सी भी अगर कमी आती है तो आपने देखा होगा पेट्रोल डीजल के दाम कैसे ऊपर चले जाते हैं, जैसे भारत में अभी हुआ था पेट्रोल डीजल के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। तो इन सारी चीज़ों को लेकर भारत अभी तक चुनौतियों का सामना कर रही है। भारत ने भी इन असाधारण चुनौतियों का सामना किया एवं अधिकांश अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में इसने उनका बेहतर तरीके से सामना किया है। Economic Survey में डायरेक्टली ये बोला गया है, कई सारे संगठनों के द्वारा ये राय दी गई है कि ये सारी चुनौतियां सिर्फ भारत के सामने नहीं है, कई देशों के सामने, लेकिन भारत ने उन देशों के मुकाबले बहुत अच्छा प्रदर्शन यहाँ पर किया है। तो इसी के साथ पूरे Economic Survey के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, जो इंपॉर्टेंट डेटा थे, वो हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। किसी भी तरह का डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बजट भी आज पेश हो चुका है, इसी तरह के जो मुख्य बिंदु हैं हम बजट के बारे में भी उस बारे में चर्चा करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर होंगे। तो I hope आपको ये पूरा टॉपिक समझ में आया होगा। इसके डेटाज आपको नोट करने होंगे क्योंकि एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.